अबर आपको बताते हैं ओडिसा के बालासोर में कोई रेल हाथसे की जांच अब CBI करेगी रेल मंत्री अश्वीनी वैशनव ने इस बात की जानकारी दिया उन्होंने कहा कि हाथसे की वज़ा को लेकर कई चीज़े सामने आई हैं इसको देखते हुए आगे की जांच के लिए पूरे मामले को CBI को देने का फैसला रेलवे बोर्ड ने किया है तो बड़ी जानकारी आपको दे रहे बालासोर हाथसे की अब CBI जांच कर आई जाएगी रेलवे बोर्ड ने इस बात की सिफारिश की है यह कहा गया है कि शुरुवाती जाच में कई चीजे सामने आई हैं जिस पर रेल मंत्री अश्मिनी वैशनव की तरफ से कहा गया कि अब रेल हाथसे की CBI जाच होगी ताकि हाथसे की सही वज़ा का पता लग सके हालात के आधार पर दरसल यह फैसला लिया गया है तो इस वक्त की सबसे बड़ी जानकारी आपको दे रहे एक तरफ बाला सोर हाथसे की CBI जाच की जाएगी दूशे तरफ 51 घंटे बीच चुके हैं इस हाथसे को और अब आखिरकार इस रेलवे ट्रैक पर एक बार फिर से जो ट्रेंड है वो दौडने लगी राजकोट में बाबा ने हिंदूओं से हिंदू राश्ट की मांग के लिए आवाज उठाने की अपील की उन्होंने कहा कि जैसे राम मंदिर के लिए आवाज उठाई थी ऐसी है आवाज उठाने की जरूरत है बाबा ने दिल्ली में हुई नावालिक लड़की की हत्या का जिक्र किया लव जिहाद को मिचाने की हिंदू राश्ट की जरूरत बताया इसके लिए हिंदूओं को एक जुठ होने पर जोर दिया इधर दिल्ली के शाबा डेरी मर्डू केस में आरोफी साहिल को जेल भेज दिया गया है दिल्ली पुलिस ने उसे कल कोट में पेश किया था जिसके बाद साहिल को कोट ने न्याय खिरासत में भेज दिया वहिए इस केस में पुलिस ने नई धारा भी जोड़ी है अरोफी साहिल के खिलाफ गळी पुलिस ने आस्टी आक्त के तहट भी मामला दर्ज किया दिल्ली केस की जाश में जुटी हुई है और सबूत जुटा रही है पुलिस ने इस वार्दात में इस्तेमाल चाकू को भी बरामत कर लिया था हथियार को साहिल की निशान देही पर बरामत किया गया था अच्छा इस माई की रात नाबालिक लड़की की साहिल ने बेरहमी से हत्या कर दी थी इस वीच पुलिस सूत्रों ने दावा किया कि गैंग्स्टर लॉरंस विश्णवई ने पुलिस पूश्टाश में एक खुबूल किया कि वो जेल में रहते हुए अन्मोल विश्णवई से पूश्ट पर बात किया करता था अन्मोल विश्णवई गैंग्स्टर लॉरंस विश्णवई का भाई है जिसके अमेरिका के कालिफॉर्निया में छिपे होने का दावा किया जाता है और पुलिस सूत्रों के मताबिक लॉरंस लगातार उससे जेल में रहते हुए बात कर रह और इस बीश दिरादून के गैंगस्टर अतिक अहमत पर पुलिस ने अक्शन लिया है उसके अवयद घर को जमी दोश कर दिया दाए बताय जा रहा है कि उसका ये अवयद घर सरकारी जमीन पर बना था प्रशासर ने बुल्डोजर से अवयद घर को तोड़ दिया पिछले साल दैरदून के रहने वाले अतीक एमत के खिलाफ गैंग्स्टर डाक्ट में मुखदमा दर्ज हुआ था अतीक के खिलाफ जमीन से जुड़े धुखादरी के कई केस दर्ज हैं अतीक एमत के फरार होने के बाद 25 सिदार का इनाम भी घोशित किया गया था और उदर जार्खन में नक्सलियों के खिलाफ अभियान चल रहा है जिसमें सुरक्षबल को लगातार काम्याभी मिल रही है नक्सलियों की साजिश को पश्चिमी सेहभू में नाकाम कर दिया गया है पुलिस और सुरक्षबल ने पाच दिनों में 33 आईडी वरामत किये हैं जिनने नश्ट कर दिया गया नक्सलियों ने सुरक्षबल को नुक्षदान पहुंचाने के मकसद से इन आईडी प्रेशर बम को लगाया था इन बम की चपेट में गाउं के लोग आ रहे थे जिसके बाद कोलिस और सुरक्षबल ने टोटो और गोईल के राक्षेतर के कोलहान जंगल में संयुकत अभियान चलाया था